हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई टूप चैनल स्वीट मुमेंट आइम हेव दनी पार्ट ऑफ टेम्ड अन्टेम्ड तो फ्रेंड्स यही मेरा चूट आसा स्वार गिफ्ट है जो तो मैं आज आप लोगं के साथ टेम द्र अन्टेम्ड के दो पार्ट अप्लोड किये और यही मेरा आप लोग के लिए सवार गिफ्ट था तो आ compressed मैं आपको बताया था जब ली जहान ने उन्य हमें को warten की को आपा पको अन्सर दे जिया था और उसके बाद जब discipline monster ने wing को बुलाया था तो wing के fox ने इतना innocently behave किया था जैसे wing की कोई mistake ही न हो तो अगर आपने tame the untamed के पहले के parts नहीं देखे हैं तो link में description box में दी है आप आजा के देख सकते हैं और अगर आप में चैनल पे नियू हैं और आपको में वीडियो पसंद आती हैं तो में चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाएगा वीडियो को like and share करना मत भूलेगा फ्रेंड्स आज की स्टोई स्टार्ट करते हैं जब मैडम जान को पता चलता है कि ली जान को hurt हुआ है तो वो तुरंथ hospital जाती है क्योंकि उन्हें information मिली थी कि school की nurse उसका treatment नहीं कर पाई और उसे hospital में refer करना पड़ा जान family की अभी सबसे बड़ी problem मनी थी वो hospital केबल पे नहीं कर सकते थे पर उन लोगों का लग अच्छा था क्योंकि ली जान school में hurt हुआ था और उसके साथ responsibility school ने ली थी सबका answer same था कि ली जान को कोई problem नहीं है पर ली जान pain की वज़े से रो रहा था उसका हाथ बहुत जादा red हो रहा था डॉक्टर्स के पास और कोई choice नहीं थी इसलिए वो ली जान को penkler's देकर discharge कर देते हैं मैडम जान को जब पता चलता है कि डॉक्टर्स उनके सन को अच्छे से treat नहीं कर सकते तो वो hospital और doctors को curse दिन लगती है कि उन लोगों को patient को अच्छे से treat करना भी नहीं आता वो hospital सबसे best hospital था और वहाँ की हर patient को सबसे best treatment लिया जाता था इसलिए वो doctors मैडम जान की बात सुनकर बहुत गुशा हो जाते हैं और उन्हें तुरंथ hospital से kick out कर दिया जाता है मैडम जान जब अपने सन के साथ घर पौशती है तो वो तुरंथ अपनी mother-in-law को ढूंदती है क्योंकि अब केवल उनकी mother-in-law के पास थी इस problem का कोई solution हो सकता था मैडम जान कहती है कि mother अब आप ही में सन की help कर सकती है उसका हाथ insert हो गया है यह हर किसी को दिख रहा है कि उसके हाथ में कोई problem है पर वो useless doctor कह रहे थे कि उसका हाथ बिलकुल सही है अब आप ही कुछ कर सकती है मैडम जान ओल लेड़ी को लीजान की room में ले जाती है जब वो दोनों वह एंटर करते हैं तो लीजान को floor पे देखते हैं जो खुद को cuddle करके वहाँ लेटा हुआ था और रो रहा था ओल लेड़ी ट्रुएंट लीजान के पास आती है और अपनी power का use करके उसके हाथ को चेक करती है कि उसे क्या हुआ है पर उन्हें कोई भी problem नहीं मिलती वो जितने भार भी अपनी power का use करती है result हमेशा same था तो फिर वो चैन जान से पूछती है कि चैन जान क्या हुआ है तो मैं प्रदर के हाथ को कि इसने touch किया था क्या कोई suspicious person तुम्हाँ स्कूल में आया है जो जैन जान की close गया हो जैन जान जो की अभी तर silence था वो immediately अपना सिर्फ लाता है और कहता है कि हाँ उस pastor wing ने ब्रदर के हाथ को पकड़ा था ओल लेड़ी confirmation के लिए चैन जान से फिर से पूछती है कि क्या तुम sure हो कि ये वही orphan kit था कोई और नहीं चैन जान अपना सिर्फ ला देता है वो sure था कि उसके ब्रदर के हाथ को सिर्फ उस pastor नहीं touch किया था उसे समझ नहीं आ रहा था कि विंग इतना change कैसे हो सकता है उसके mind में बहुत सारी question थे पर उसके पास अपने किसे भी question का कोई answer नहीं था ओल लेड़ी अपनी power का use करके लीज़ान को कुछ time के लिए सुला देती है पर वो उसके हाथ का कोई treatment नहीं कर पा रही थी इसलिए वो अपने elder angel को बुलाती है angel महाँ पर तुरंट appear हो जाती है और वो लीज़ान के हाथ का close look लेने के लिए उसे touch करती है पर तुरंट छोड़ भी देती है जो कि अब black color में shine कर रहा था वो angel surprise के साथ कहती है कि इसे अंडर वर्ल्ट के किसी royal family member ने hurt किया है वो angels जो अंडर वर्ल्ट से ब्लॉंग करते हैं उनके पास ही ऐसी ability होती है कि वो किसे person को इतनी बुरी तरीके से hurt कर सके कि वो डेली सिर्फ suffer करे और ये wish करे कि वो जल से जल मर जाय ऐसा सिर्फ अंडर वर्ल्ट के head या उनकी blood line ही कर सकती है एंजल के बास सुनने के बाद सफ के face पर confusion था जब एंजल ये लोग notice करती है तो वो आगे continue करती है और कहती है कि मेरे कहने का मतलब है कि ली जान को अंडर वर्ल्ट के king या उसके higher ने insert किया है और मेरी knowledge के according अंडर वर्ल्ट के king की अभी तक marriage नहीं हुई है और नहीं उनका कोई higher है इसका मतलब ली जान को खुद अंडर वर्ल्ट के heads ने insert किया है एंजल के बास सुनकर मैडम जान और ओल लेडी और बी ज़्यादे सप्राइज हुआते हैं उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि ली जान ने ऐसा क्या किया जो वो अंडर वर्ल्ट के king के contact में आ गया और उसने ली जान को hurt कर दिया ओल लेडी अपने शौक से बाहर आती हुए कहती है कि क्या तुम आपास इसका कोई solution है क्या तुम इसे treat कर सकती हो एंजल कहती है कि मैं इसे treat तो नहीं कर सकती पर हाँ मैं pain को कम करने की कोशिश कर सकती हूँ एक मन्त के बाद इसके हाथ की redness खतम हो जाएगी और ये pain भी खतम हो जाएगा मैं advice दोंगी कि अभी school से दूरी रहे और वहां ना जाए ओल लीडी एंजल की बाद सुनकर दूर से relax हो जाती है पर उन्हें एक बात confirm थी कि वो अपनी life में कुश भी करेंगी पर इस एंजल के king को कभी भी face करने की कोशिश नहीं करेंगी क्योंकि उनके पास इतनी power नहीं है कि वो उसका सामना कर सकें इधर वींग जब घर आता है तब वो अपना home work करता है इसके बाद वो बेट पर लेट जाता है फिर अपना mobile चैक करता है जसमें as expected बहुत सारे message आये थे उसके classmates उसकी study में help मांग रहे थे वींग उन सब को promise करता है कि वो कल सब की help करेगा वींग अपना mobile से चौफ करके रख देता है वो सोने ही वाला था तब ही उसके stomach में जो baby था उसकी आवाज आती है वींग का baby अभी पूरी तरी के से grow भी नहीं हुआ था पर उसे उसके father का playful nature मिला था उसने अपने कुछ powers को अपनी ममा के हाथ में transfer कर दिया था जब वो bad boy उसकी ममी को hurt करने की कोईश कर रहा था और फिर जब किसी के sound करने की आवाज आई थी तब भी वो वींग के stomach में इसी तरह आवाज कर रहा था जोकि बहुत ज़्यादा funny था इसी तरह one week भी जाता है वींग का पूरा concentrate सिर्फ study में था उसने इस पूरे week में चैन जान और ली जान को एक बार भी नहीं देखा था उनके exams भी तीन दिन में complete हो जाते हैं वींग ने अपने exams के time पर अपने friends की बहुत ज़्यादा help की थी exams खतम हो जाने के बाद साय इस्ट्रोएंट्स बहुत ज़्यादा excited थे क्योंकि आज उनके school में party थी जिसमें आप जो बनकर जाना चाहें वो जा सकते थे like fancy dress party या फिर costume dress party वींग जो की school hall में अपने friends और बाकि साय इस्ट्रोएंट्स के साथ बैठा था वो अपने friends से पूछता है कि तुमारे exams कैसे गए hall में बहुत ज़्यादा noise थी क्योंकि साय इस्ट्रोएंट्स बस इसी बारे में बात कर रहे थे कि वो लोग आज नाइट के party में क्या पहन के आने वाले है एरिक वींग को हग कर लेता है और कहता है कि मेरे exams बहुत अच्छे गए तुमने मेरी help की उसके लिए thank you so much मैं बहुत लगी हूँ कि मेरा तुमारे जैसा best friend है वींग के face पर smile आ जाती है क्योंकि अभी उसका friend एरिक five year old boy की तरह behave कर रहा था क्लारा भी excited होती हुए कहती है कि मेरे parents बहुत ज़्यादा surprise होने वाले हैं क्योंकि इस पार मेरे बहुत अच्छे greats आएंगे एरिक excited होते हुए wing से पूछता है क्या तुम आज night की party में आओगे विंग जिसने पहले से decide कर लिया था कि वो आज की party में नहीं आएगा वो अपना से हिला देता है क्योंकि वो इसमें uncomfortable था एरिक कहता है कि नहीं wing ऐसा मत कहो अगर तुम scared हो या तुमें embarrassment फिल हो रही है कि तुम आज की night party में क्या पहन के आओगे तो क्लारा stylist है वो तुमारी help कर देगी विंग सोचता है कि बागे साथ instruments के साथ interact होना कोई बुरी बात नहीं है ऐसे भी सारे instruments उसको बहुत अच्छी तरीके से treat करते हैं जबसे ली जान ने उसे bully करने की कोशिश किया है इसके बाद किसी ने भी उसके साथ ऐसा कोई behave नहीं किया विंग कहता है कि ओके मैं आज के party में तुम लोग के साथ आने के लिए ready हूँ पर मुझे अपनी डैड की permission लेनी होगी और मैं इस बात की guarantee नहीं दी सकता कि मेरे डैड मुझे permission देंगी या नहीं कलारा कहती है कि don't worry हम अपने घर ready होने से पहले तुमाई साथ तुमाई घर जलेंगे तुमाई डैड की permission लेने के लिए इसके बाद विंग और उसके friends इसकूल से बाहर आ जाते हैं विंग का driver car open करता है और विंग अपने friends के साथ अपने घर जला जाता है जब एरिक और कलारा विंग का penthouse देखते हैं वो दोनों बहुत ज़्यदा surprise थे एरिक surprise के साथ कहता है कि विंग तुम इतने बड़े घर में सिर्फ अपने cousin के साथ रहते हो जबसे तुमारा husband travel करने गया है विंग ने अपने friends को बता दिया था कि उसकी marriage हो चुकी है पर उसने अभी तक यह नहीं बताया था कि उसका husband Underworld का king है और वो Phoenix Ory clan का member क्योंकि वो सही टाइम के आने का wait कर रहा था विंग अपने friends से कहता है कि तुम लोग यहां पर ब्लुकल comfortable feel करो मैं तुम लोग के लिए कुछ snacks लेकर आता हूं और dad अभी अपने रास्ते में ही होंगे यह कहके विंग किचन में चला जाता है और वो अपने friends के लिए कुछ snacks और जूस लेकर आता है फिर वो room में change कर निक विंग के father को देखते हैं तब वो अपनी जगह पे stop हो जाते हैं और उन्हें greet करते हैं मिस्टर जियांग उन दोनों को देखकर smile करते हैं और कहते हैं कि डरने की कोई जरूत नहीं है तुम दोनों विंग के friend होना उसने मुझे तुम दोनों के बारे में पहले ही बता दिया कमफुटेवल फील करो एरिक smile करते हैं कि अंकल हम दोनों यहां पर आपकी permission लेने आया हैं हम चाहते हैं कि विंग आज हमारे साथ school की party enjoy करें आप उसकी tension मत लीजे हम दोनों उसका ख्याल रखेंगे विंग भी अपने friend से कुछ दूरी पर ही खड़ा था मिस्टर जियांग विंग को देखकर smile करते हैं और कहते हैं कि अगर तुम दोनों उसे protect करोगे तो ठीक है तुम तिनों आज की party में जा सकते हो प्रिंस्पल ने already मुझे call करके inform कर दिया था अगर तुम दोनों चाहो तो तुम भी ही रुख सकते हो और विंग के साथ ready होके party में जा सकते हो वो दोनों shout करने लगते हैं पर immediately अपना mouth cover कर लेते हैं और Mr. जियांग को एक smile के साथ thanks बोलते हैं फिर वो दोनों विंग के पास excited होके जाते हैं और Eric कहता है कि विंग चलो अ उन्हें चाहिए थी Mr. जियांग वो सारी चीशे arrange कर देते हैं विंग ने decide किया था कि वो अपने deal form में transfer होकर ही school जाएगा और बस वो अपने head के phoenix holy mark और nine tails को hit कर देगा ताकि वो six pieces ना लगे friends इस story का next part मैं अप लोग के साथ कल share करूंगी और guys मैं vampire function और until next life का एक एक पार्ट पे अप लोग के साथ कल share करूंगी guys मेरी voice अभी थोड़ी सी खराब है actually cold की वज़े से मैं ज्यादा बोल रही हूं तो मेरी आवाज वो भारी होने लग रही है तो मैंने ज्यादा वीडियो अप लोग के लिए नहीं बनाई और यार मेरे college के lectures भी स्टार्ट हो चुके हैं जिनने में miss नहीं कर सकती फिर भी मु आप लोग के लिए बस ऐसे अच्छी अच्छी स्टोरी आप लोग के साथ हमेशा शेयर कर सकती हूं और आप लोग को टैंक्स बोल सकती हूं इसी तरीके से और तो मैं कुछ करने सकती तो guys thank you so much फिर से और प्लीज अगर आप लोग के वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक this video and subscribe my channel bye bye take care